जय हिन दोस्तों, अवद HDD Center महभूब गंज में एक वार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है मित्रों पिछले वीडियों में आपने स्वर के बारे में जाना, आज हम सब बेंजन के बारे में अध्यान करेंगे बेंजन अर्थाद ऐसे वर्ड जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं उन्हें हम बेंजन की संग्या देते हैं बेंजन के तीन भेद पाए जाते हैं, पहला है आपका असपर्स या वर्गिये बेंजन, दूसरा है अन्थस्त बेंजन, तीसरा है उस्म या संघर्सी बेंजन, तो असपर्स या वर्गिये बेंजन अभी नहीं पढ़ेंगे, अभी इन दोनों को पढ़ लेते हैं, फिर उसके वेंजन उसमिया संघर्सी वेंजन इसमें जो वड़ा आते हैं आपके आपका है दंत सा मुर्धन सा तालब सा और आपका ये हो ये आपके उसमिया संघर्सी वेंजन है अगला है आपका आप हम देख लेते हैं असपर्सी या वर्गिये वेंजन असपरसी बेंजन इसलिए इसको कहते हैं क्योंकि ये जब बोले जाते हैं तो कहीं न कहीं कंठ से या गले से या तालू से या मुर्धा से या दंत से या वोष्ट से कहीं न कहीं टच हो करके तब ये बाहर निकलते हैं ये वर्ड इसलिए इसको असपरसी बेंजन और वर्गिये बेंजन इसलिए कहते हैं क्योंकि ये वर्गों में विभाजित हैं इसलिए इनको वर्गिये बेंजन की संग्या देते हैं इनकी संख्या, पचीस होती है, जैसे हैं आपका का वर्ग, तो का वर्ग में ये पाँच प्रॉण से लेकर के, आपके अस्परसी वर्गिये बेंजन की इंतरगत आते हैं, अब हम देखते हैं, इनको क्या-क्या कहते हैं, जैसे कावर्ग को हम कंठवर्ड के नाम से जानते हैं अब कंठवर्ड में आपका ये तो 5 अच्छरी आपके रहेंगे कावर्ग के पलस छोटा आ, बड़ा आ और अहा जिसको हम विसर्ग के नाम से जानते हैं और हा ये कंठवर्ड के अंतरगर आते हैं अगला है आपका चावर्ग, तालब वड़, तालब वड़ की अंतरगत, आपका चावर्ग भी रहेगा, तथा छोटी इ, बड़ी इ, दो स्वर, तथा या, और ये तालब वड़ की अंतरगत आते हैं, अगला है मुर्धन्य वर्ड जो है ये टावर्ग का 5 अच्छर भी रहेंगे पलस री और ये मुर्धन्य सा जिसको हम खटी सा के नाम से जानते हैं ये आपका मुर्धन्य वर्ड के अंतरगत आता है अगला है दंतिवर्ड, दंतिवर्ड की अंतरगत आपका तावर्ड के पाँच अच्छर तथा आपका छोटा सा जो है ओ दंतिवर्ड की अंतरगत आता है तीसरा है आपका ओस्ट वर्ड ओस्ट वर्ड आपके पावर के सारे पाँच में अच्छ तथा छोटाऊ और बड़ाऊ ये दोनों स्वर भी ओस्ट वर्ड के अंतरगत आते हैं अब हम देखते हैं नासिक वर्ड या इसी को अनुनासिक वर्ड कहते हैं अनुनासिक वर्ड अर्थात मु, जुबान से और नाक से दोनों से बोले जाते हैं और यहां हर वर्ड का पाँचवां वर्ड होता है जैसे अंगा, इन्या, आड़ा, ना और मा ये पांच अच्छरी आपके नासिक वर्ड या अनुनासिक वर्ड के अंतरगत आते हैं अगला है आपका दुई गुड या उपछिप्त बेंजन ये आपके धा और आड़ा है अगला है अयोगवा या किन्नर वर्ड अयोगवा या किन्नर इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ना ये स्वर है ना ये बेंजन है इसलिए इसको अयोगवा या किन्नर वर्ड के नाम से जानते हैं अंगा को अनुसार कहते हैं तथा आहा को बिसर्ग के नाम से जानते हैं अगला है आपका परकम्पित या लुन्ठित बेंजन अर्था ठराते हुए जब अंदर से कोई वड बाहर निकलता है तो उसे हम परकम्पित या लुन्ठित बेंजन कहते हैं और इसमें आपका एक है रा जो ठराते हुए निकलता है